जै महाकाल दोस्तों! कैसे हैं आप लोग? आसा करता हूँ, भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे? दोस्तों, यदि बच्चा छोटा है, यदि पोधा छोटा है, तो आप उसको किसी भी दिसा में ढाल सकते हैं, मोड सकते हैं. लेकिन जब वही बच्चा बड़ा हो जाता है, या पेड़ बड़ा हो जाता है, तो जो उसकी पहले टहनिया थी, वो बड़ी बड़ी डाले बन जाएंगी, उसको मोड़ना आसान नहीं होगा. इसी तरह से बच्चे के भी आदते बदलना फिर संभव नहीं हो पाता है. तो वो अपनी जड़े आपके घर में मजबूत करे, उससे पहले उसे बाहर उखाड फेकना चाहिए. यदि इन नेगेटिव एनर्जीज की जड़े आपके घर में पलती बढ़ती हैं, तो वो एक-एक करके घर के सभी सदस्यों में फेलती हैं. पूरे घर के माहौल में फेलती है और ऐसे घर का जो माहौल है वो पूरा नकारात्मक हो जाता है पूरा नेगेटिव हो जाता है घर के हर व्यक्ति हर सदस्य का दिमाग क्लेश युक्त हो जाता है आलसी हो जाता है आराम प्रद हो जाता है और आप यदि किसी के घर पे जाएंगे और जहां आपको ऐसा लगेगा कि बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है तो अपने आप वहां से आपको इस तरह की वाइव जाएंगी आपको कुछ घरों में आपने महसूस किया होगा कि बहुत अधिक मातरा में होती है जिस घर से ये रोनख चली जाती है समझ दीजिए उसी घर में नकारात्मक सक्तियों का वास हो जाता है अब इन नकारात्मक सक्तियों का ठिकाना कहां कहां है वो मैं आपको बता दू कि नकारात्मक सक्ति हर जगा जैसे आपका किचन है तो किचन में जहां पर भी आपके खाने पीने का सामान रखा है उसका कोना, आपके बेडरूम का कोना आपका जो भी मेन होल होगा आपके बात्रूम में एसी हर जगा के जो कोने होते हैं एसी जगा पर नेगेटिव एनर्जीस का वास होता है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इन नेगेटिव एनर्जीस को कैसे साफ किया जाए और किस तरह से इनको अपने घर से दूर किया जाए और आप स्वेम महसूस करेंगे कि जिस जिस तरीके से ये नेगेटिव एनर्जी आपके घर से जाती जाएंगी तो आपके घर में खुसी का और हर सुलास का वातावन बनने लग जाएगा धीमे धीमे आपके घर में रोनक लोटने लग जाएगी आप देखेंगे कि घर के हर व्यक्ति का जो स्वभाव है वो चेंज होने लग जाएगा पोजिटीव एटिटीटीड होने लग जाएगा तो दोस्तों यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचेंदम ग्रंतों में छुपे हुए कई ऐसे गूड रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रिदान करते हैं तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रूची रखते हैं तो अभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए इससे हमारे द्वारा बताएगए उपाए आप तक आसानी से और तेजी से पहुँचेंगे तो चलिए दोस्तों बताता हूँ नेगेटिव एनर्जिस को दूर करने का और पॉजिटिव एनर्जिस को घर में वापस दोबारा लोटा के लाने का उपाए इसके लिए आप क्या करें? के सनीवार के दिन सुरियास्ट के पहले-पहले घर के जितने मेने कोने बता हैं उन सभी कमरों के कोनों को आप साफ करें और वहां से जितना भी कूडा करकट निकलता है उसमें से थोड़ा थोड़ा हिस्सा ले लें और उसको कहीं भी गंदी जगा पर आप डाल दें होसे के घर के सोचाले में डाल दें, बाहर गंदी नाली में डाल दें, थोड़ा थोड़ा से लेके डाल दें और बाकी का बाहर ले जाकर डाल दें और उसमें एक माचिस के तिल्ली जरा करके डाल दें इससे जो भी नेगेटीव होगी वो खत्म हो जाएगी इसके बाद में जब आप वहां से उस negative energies को ले लेते हैं तो मैंने जितनी जगा बताई हर कमरे में आप एक तेल का दिया जला दे कोई भी तेल ले लेकिन एक तेल का दिया हर कमरे में जला दे सक्ती का दिया है हर कमरे में जला दे इस क्रिया को आप लगातार साथ सनिवार तक करें सनिवार सनिवार के दिन करें साथ सनिवार तक करें इसको और आप देखेंगे कि इन दिनों में आपकी घर के जो लोग है उनके वर्तन वेवार में परिवर्तन आने लग जाएगा उनकी सोच में परिवरतन आने लग जाएगा आपके घर में जो लोग आएंगे बाहर से उनके attitude में आपको दिखाए देगा यह जो वरतन है वो उनके attitude में भी आपको reflect होगा साथ ही साथ आपके कामकाज जो है वो बनने लग जाएगे आपके घर में पैसा टिकने लग जाएगा, करजा कम होने लग जाएगा, गरीबी दूर भागने लग जाएगी तो सनिवार के दिन से प्रारंब करें, साथ सनिवार करें घर के जितने भी महतुपूर्ण कमरे हैं, सभी के कोने में से कर्चरे को जितना भी कूडा करकर जमाए इकटा है, निकालने नहीं है तो भी वहाँ से जो कुछ भी निकले, उसको निकालने और हर कमरे का थोड़ा-थोड़ा सा ले करके उसको आप किसी गंदी जगा पर बहा दे और बाकी का जो है, उसको घर से बाहर कहीं डाल दे और उसमें एक तिल्ली लगा दे हर घर में, एक-एक, हर कमरे में एक-एक दिपक जला दे, इससे उस जगा पर पोजिटीव एनरजी का एक अलग सक्ति का वहाँ पर वास होने लग जाएगा ठीक है? तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजे विदा और आप लोग देखते रहें दिव परकास और अपने जिवन में लाभनित होते रहे हैं, धन्यवाद